मुझें तयार हमारा बेसन बर्फी अस आज हम बनाने जा रहे है बेसन बर्फी तो मैं यहां पर 1 कटोरी बेसल ले रेहे में करीब 200 ग्राम बेसं होंगे और इसमें डालने के लिए हमने हम लिए 1 कटोरी छोटी कटोरी भी लिया है तो आई ज शुरू करते हैं मैंने प्रेन को गैस पर रख दिया गरम करने के लिए आप इसमें हम घी डाल देंगे और 200 ग्राम डेशन इसको हम एकदम धीमी आज पर भूनेंगे दस से बारे मिनर तक एदम स्लो फ्लेम पर ऐसे हमको चला चला के एकदम भूनना है अगर आपको लगे कि आपका बेशन सुखा सुखा दिख रहा है तो आप इसमें दो चमच और घी यूज कर सकते हैं अगर आप गैस पर बना रहे हैं तो थोड़ा थोड़ा आप गैस को पीच में बंद भी कर सकते हैं थोड़ा सा पीच में आप गैस को बंद कर देंगे फिर आउन करेंगे ऐसे ही मिल्ट हो नहीं देना है आप देख सकते हैं थोड़ा थोड़ा यह पीखलने लगा है ऐसे ही बराबर एदम चलाते रहेंगे अब हम चासनी तयार कर ले रहा है चासनी के लिए हमने एक पैनल लिया है उसमें थोड़ा सा पानी डाला है करीब एक कप के बराबर अब पानी में हम एक कटोरी चिनी डाल देंगे आइस का हनी जैसे सीरा तयार करना है आप मीठा कम या ज्यादा कर सकते हैं मेरे पास इलाइची पाउडर ने इसलिए मैं कूट के इलाइची डाल रही हूं ताकि खुस्दू अच्छा है इससे सीरे को हम पान से साथ मिनट तक ऐसे पकाएंगे अब सीरा मेरा इतम रेडी हो गया गैस को बंद कर देंगे बेशन भी देखी अच्छे से मिल्ट हो गया है ऐसे ही चला चला के एक तम आपको भूनना है देखें बेशन भूनने का पाचान है कि जब मैं इसमें पानी मारूंगे तो छन छन करे गए आप सुन सकते हैं बस बेशन मेरा अच्छे से भूना गया है एक बार प्लीज इस रेश्पी को आप लोग जरूर ट्रै करिएगा अब इसमें हम जो सीरा तयार किये हैं अब इसमें हम डाल देंगे चलाते रहेंगे इसे चलाते रहेंगे अच्छे से लंबर्ण्या से एक ही बार में सीगा को नहीं डालना है इसे एक हम चला लेना है अब हम गैस को आफ कर देंगे आप देख सकते हैं पूरी तरह रेडी हो गया है इसपे घीर लगा के पोत देंगे फिर इसे में हम बेशन को गिरा देंगे आप देख सकते हैं ऐसे ही हम इसको इत्म बराबर से हला देंगे मरतन में ऐसे ही सेट कर देंगे आप देख सकते हैं अब इसको हम बर्फी को ठंडा होने देंगे फिर इसके बाद हम इसका कटिंग करेंगे एक घंटे के लिए हम इसको रख रहा हैं एक घंटा रखने के बाद अब इसको हम अच्छे से कटिंग कर लेंगे क्योंकि अगर गरम पर आप काटेंगे तो तूटे लगेगा तो ठंडा हो गया है तो आप अराम से कटिंगे अब इस छोटा बड़ा कर सकते हैं आप अपने हिसार से अब इसमें हम तीन काजू तीन बदाम और तीन तिपिस्ता और थोड़ा सा किस्मीज हमने इसको सजाने के लिए रख लिया है देजिए तयार हमारा बेशन का वर्फी आप देख सकते हैं मैं आपको निकालके दिखा रही हूं देखें कितना बढ़िया बना है देखें रेडिया हमारी बर्फी मेशन बर्फी जाए प्टल्स प्रेश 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 झाल